हाई गाई वेलकम बैक टू अनदर व्लोग और आज का व्लोग में हमारा बहुत बड़ा पॉपट हो गया पॉपट क्या बताऊं मैं आपको जो अभी हम गाउं गए थे कल यह भी मैं नेक्स्ट मॉर्निंग शूट कर रहा हूं कल जो हम गाउं गए थे हमने जो गोपरो से आपको दिखाता हूं और लेकर चलता हूं सीधे अपने सिस्टम पर बताता हूं किया एरर आ रहा है इसमें दुवारा लगाता हूं सिस्टम इंसर्ट करता हूं यह एरर आ है यू निद तो फॉर्मेंट दिस्क इन ड्राइव आई बिफोर यू केन यूज़िट तो आज हम आपको लेकर आए हैं मोटा महादेव सिध पीड जो की नैशनल हाइवे 74 से सट हुए नजीवार छेत्र में इस्तित है कहते हैं मौरे काल के वक्त मोटा महादेव जमीन के अंदर से स्वैंबू पर कट हुए थे तबी से माननेता है कि इस मंदिर में हर साल हर्दवार से जल लाकर मुटा महादेव के चड़नों में चड़ाया जाता है साथ ही जो कामणिये जल लेकर आते हैं वो मंदिर में प्रसाद के रूप में धतूरा और भांग चड़ा कर बाबा के दरवार में अपनी मनोकामना पूरी करते हैं कि जो भी शिवभक्त शिवरात्री के दौरान यहां से जल लेकर जाता है वो अगर इस मंदिर पर जला भी शेक नहीं करता है तो ऐसा माना जाता है कि उस कामण रास्ते में कहीं भी खंडित हो सकती है जो भी शिवभक्त शिवरात्री के दौरान पैदल अपनी कामण हर दौर से लाते हैं तो यहां जो भैरो बाबा का जो मंदिर है वहां सोटा अपनी कवर्ण पे लगवाने से उनकी सारी धकान पल भर में दूर हो जाती है कि अगरान प्रड दॉड़ कर दू कर दो मॉड़ जाएंजों इवाया टालम जो कर दो वाल में हुप प्रिशन अप्राज लगना थाड़ utanli रहां तो यह थी एक छोटी शी कोशिश हमारे छेत्रमेस्तित मोटा महादेव बंदिर की मान्यता आपको बताने के लिए बस यही क्लिप बची थी हमारे पास जो आपको हम दिखा सकते थे बागी सारी क्लिप मैंने अभी आपको दिखाया गरब पूछ वी है तो वीडियो अगर हम यार संब दो क्या है अब क्यात् वेड कर दो कर दो क्यात्स बच्ट गुद्ट है विए एक प्या है तो मिए्यक गुष्ण च्ट ले जड गूट कर दो भंगो क्या है वीडिस्ती को और गीड दो और है ग